सभी स्टूडेंट्स का ऑफिसर स्टडी पॉइंट में हार्दिक रूप से स्वागत है। आज 6 अप्रैल 2022 को 12th class का इंग्लिश कंपलसरी का पेपर कंडक्ट हुआ है Rbse Rbse Rajasthan के द्वारा। Rajasthan board of secondary education का 12th class का पेपर आज इंग्लिश कंपलसरी का हुआ है। सबसे पहले तो मैं आशा करता हूँ कि सभी विद्यार्थियों का पेपर अच्छा रहा होगा। और देखिए, पेपर के लेवल की बात करें तो पेपर का लेवल थोड़ा सा मतलब इजी तो नहीं कह सकते, हार्ड और इजी के बीच का जो कॉम्बिनेशन होता है बीच बीच में रखा गया है। कई विद्यार्थियों को हार्ड भी लगा होगा। जो क्वेश्चन आंसर है वो काफ़ी गहराई से पूछे गए हैं, काफ़ी हार्ड नेचर के हैं। बाकी पैसेज का लेवल ठीक ही कह सकते हैं, सामान्य लेवल के हैं पैसेज, और कंपोजिशन का पार्ट भी ठीक ठाक ही है, परंतु ग्रामर के अंदर काफ़ी सोचने योग्य क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। बाकी जिस बच्चे ने मेहनत की है वास्तव में वही कर सकता है, और बाकी मॉडरेट लेवल का बोल सकते हैं। तो, तो आज का ये पेपर आज हम सॉल्यूशन करने का प्रयास करते हैं। तो लेट्स बिगिन। आपके सामने ये 12th class का पेपर है। देखिए, इसके अंदर सेक्शन ए के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें पहला है I never saw him look so tall, M Hamel, फिर ब्लैंक स्पेस है। इसका राइट आंसर होगा सी, इसका राइट आंसर होगा सी, सीम्ड वेरी कॉन्फिडेंट। मैंने उनको कभी उतना कॉन्फिडेंट, इतना आत्मविश्वास से भरा हुआ नहीं देखा। या लुक सो टॉल का मतलब कोई लंबे दिखने से नहीं है, बल्कि सीम्ड वेरी कॉन्फिडेंट, आत्मविश्वास के साथ दिखाई देना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, पहले का ही दूसरा भाग, दूसरा question, who wants to drive a car, कौन कार ड्राइव करना चाहता था? तो राइट आंसर होगा मुकेश। क्या होगा? Mukesh. Mukesh wants to be a motor mechanic and wants to drive a car. Car drive करना चाहता था मुकेश, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, Douglas decided to learn to swim when he was blank है, फिर ओल्ड है। इसका राइट आंसर होगा सी, टेन और इलेवन ईयर्स। देन आफ्टर आगे बढ़ते हैं, what was the name of daughter of iron master? Iron master की बेटी का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर होगा एडला विलमेंसन, ठीक है, एडला विलमेंसन। उसके बाद question number fifth, Gandhi ji decided to urge the departure of the British, it was in, right answer is 1917, 1917 में उन्होंने डिसाइड किया था कि अब अंग्रेजों को यहाँ से चले जाना चाहिए।
फिर six question, Champaran district was divided into large estate owned by रिक्त स्थान है एंड वर्कड बाय ब्लैंक। यहाँ पर दो खाली जगह दिए हुए हैं, ठीक है, तो दोनों में भरना है। तो देखिए चंपारण जिला था वो लंबी लार्ज एस्टेट के रूप में ये डिवाइडेड था, जिसकी, जिसके मालिक थे ऑन बाय इंग्लिशमैन, अंग्रेजों के द्वारा, and worked by Indian tenants. तो राइट आंसर होगा बी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, Her face ashen like that of a corpse. यहाँ पर देखिए कौन सा, इन्होंने क्या पूछा है, कौन सा लिटरेरी डिवाइस प्रयोग हुआ है, जैसे कौन सा अलंकार प्रयोग हुआ है। तो ध्यान दीजिए उनका चेहरा इस तरह से राख की तरह मुरझा, जैसे शव का चेहरा जैसे मुरझा जाता है उस टाइप से उनका चेहरा मुरझा गया था। तो लाइक का प्रयोग हुआ है, लाइक यानी के समान या के जैसे। तो जहाँ लाइक का प्रयोग होता है या एज का प्रयोग होता है वह सिमिली होता है, ठीक है। सिमिली, सिमिली मतलब हिंदी में जिसे कहते हैं उपमा अलंकार। कौन सा अलंकार? उपमा अलंकार। तो इसका राइट आंसर सिमिली हो जाएगा। उसके बाद that shut upon their lives like catacombs. Here catacomb means, तो कैटाकॉम का मतलब कब्र होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सिमेट्रीज दिया हुआ है, टॉम्स दिया गया है, ग्रेव्स, तो सबका मतलब सेम है, यानी कि यहाँ राइट आंसर अपना होगा all the above, sorry all of these, ठीक है, मतलब सभी राइट आंसर है। उसके बाद देखिए can teach us as when everything seems dead, तो इसका राइट आंसर होगा अर्थ, पृथ्वी ही हमें, देखो earth can teach us when everything seems dead, जब सब कुछ मरा हुआ समाप्त सा दिखता है तब पृथ्वी ही हमें सिखा सकती है, पढ़ा सकती है। उसके बाद है टेंथ लेसन, टेंथ क्वेश्चन, रिक्त स्थान है makes human beings love life in spite of troubles and suffering, answer होगा नेचर, इसका ये राइट आंसर। उसके बाद who is the poet of poem and Jennifer's tiger, and Jennifer's tiger के लेखक कौन है, कौन कवि कौन है, तो राइट आंसर है एड्रिन रीच। कौन है? एड्रिन रीच। आगे बढ़ते हैं ट्वेल्थ, पहले का बारहवां question, the poet suggest to keep quiet for, Pablo Neruda की कविता है कीप क्वाइट, यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा वन सेकेंड। क्या होगा? वन सेकेंड। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, combine the sentence using words given in the bracket. यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर कुछ वर्ड दिया गया है, उससे इस दो वाक्यों को एक करना है। यहाँ पर हु दिया हुआ है, हुज दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए he was born in the caste of bangle makers, he has seen nothing but bangles.
देखिए, उसका जन्म बैंगल्स मेकर्स की जाति में हुआ था, उसने बैंगल्स के अलावा कुछ भी नहीं देखा था। तो यहाँ पर देखा, उसके उसके अलावा कुछ नहीं देखा। तो यहाँ पर मेन जो फोकस है ही पे है। तो यहाँ पर आपको करना है ही ही के बाद आप करोगे हु का प्रयोग, ठीक है। ही के बाद हु का प्रयोग करेंगे तो he who was born in the caste of bangle makers. फिर यहाँ पर ये फुल स्टॉप और ही को हटा देना है, has seen nothing but bangles. इसके अलावा दूसरा, I want to live happily with my books, their company gives me strength. I want to live happily with my book, मैं मेरी किताबों के साथ खुशी से रहना चाहता हूँ। Their company, उनका साथ, गिव्स मी स्ट्रेंथ, उनका साथ मुझे ताकत देता है। अब देखिए हुज, हुज है, पॉजिटिव है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किसके लिए आया है, तो बुक्स के लिए आया है। तो यहाँ पर हमें I want to live happily with my books, उसके बाद में आपको हुज का प्रयोग करना है, बुक्स के बाद में हुज का प्रयोग करना है और ये जो देयर है इसको हमें हटा देना है। तो हो जाएगा I want to live happily with my books whose company give gives me strength. तो इस प्रकार से आपको ये सवाल हल करना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए fill in the blanks by choosing words given in the bracket. यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर दिए हुए हैं और रिक्त स्थान में इनको भरना है। तो यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान, the guests arrived the function begin, ठीक है, गेस्ट अतिथि आए, फंक्शन शुरू हुआ। तो देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर प्रयोग होगा एज सुन एज का। As soon as the guest arrived the function began, जैसे ही अतिथि आए फंक्शन शुरू हुआ। दूसरा देखिए the man is रिक्त स्थान है, रिच ब्लैंक हेल्प यू. यहाँ पर तीन चीजें दी हुई है, enough to, so as, so that. यहाँ पर होगा इनफ टू, ठीक है। तो the man is enough rich to help you, वह व्यक्ति इतना समृद्ध है, इतना अमीर है कि वो तुम्हारी सहायता कर सकता है। माई कार रिक्त स्थान ऑन द वे. यहाँ पर ब्रोक डाउन, ब्रोक अप। देखिए जो ब्रेक डाउन जो फ्रेजल वर्ब है उसका मतलब होता है खराब हो जाना अचानक से। तो अब यहाँ पर पास्ट फॉर्म में है इसलिए सेकंड फॉर्म ब्रोक डाउन हो जाएगा, तो broke down is right answer. मेरी मेरी कार रास्ते में अचानक खराब हो गई। चौथा, ऑल पेरेंट्स blank space their children with love and care. Bring up और ब्रिंग टू, तो ब्रिंग अप का मतलब होता है लालन पालन करना, पालन पोषण करना, तो यहाँ पर ब्रिंग अप आएगा। सभी माता पिता अपने बच्चों का प्यार और केयर के साथ में पालन पोषण करते हैं। Come and sit by me, आओ और मेरे पास बैठो। सिट बाय मी, बाय यानी पास में, ठीक है। अब पे अटेंशन, फिर ब्लैंक स्पेस दिया है और स्टडी, ऑन और टू, इसमें ज़बरदस्त कन्फ्यूजन है, बच्चे कुछ ऑन भर के आए, कुछ टू भर के आए। देखिए पे अटेंशन जो है उसके साथ में हमेशा टू का प्रयोग होता है, टू प्रेपोजिशन इसके साथ लगता है। Pay attention to your study, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। तो इस प्रकार से ये आपका सेक्शन ए कंप्लीट हुआ। सेक्शन बी की ओर जाते हैं, इसमें पैसेज है, तो आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या सवाल है इसमें। पहला सवाल है what is our wonderful world full of. हमारा आश्चर्यजनक जो संसार है वो किससे भरा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर होगा, पहली लाइन है we live in a wonderful world that is full of beauty and charm and adventure. तो आप लिख सकते हैं wonderful world is full of beauty charm and adventure, ये पहले का आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है why would the writer like to go in the company of bright young children. जो लेखक है वो ब्राइट यंग चिल्ड्रन की संगत में क्यों जाना चाहता है, उनकी संगत में क्यों रहना चाहता है। <clears throat> तो इसका आंसर होगा पैसेज के अंदर आपको मिल जाएगा, यहाँ पर होगा, देखिए I would like to go there in company of bright young children whose minds are opening out with wonder and curiosity as they make new discoveries. ठीक है, तो यहाँ आई की जगह आप द राइटर कर सकते हो। The writer would like to go there in the company of bright young children whose mind are opening out with wonder curiosity as they make new discoveries. ठीक है, ये दूसरे का आंसर हो जाएगा आपके। उसके बाद थर्ड नंबर देखिए, if we have love in our hearts what do wild animal do. यदि हमारे हृदय के अंदर प्रेम है तो जो जंगली जानवर है हमारे साथ कैसा व्यवहार करेंगे। तो इसको देखते हैं।
देखिए यहाँ पर है इसका answer. But if you have any love for animals they realise that he is a friend and do not mind him. ठीक है, यदि हमारे हृदय में उनके प्रति प्रेम है तो वो इस चीज़ को महसूस करेंगे कि वे, वो हमें अपना फ्रेंड मानेंगे और हमारे साथ कोई बुरा व्यवहार नहीं करेंगे, इस बात को वो समझेंगे। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद है how do human beings behave if we dislike them. यदि हम मनुष्य किसी भी दूसरे मानव को हम डिसलाइक करते हैं, नापसंद करते हैं, तो वो हमारे साथ कैसा व्यवहार करेगा। तो यहाँ पर देखिए लास्ट वाली लाइन में if we are afraid of them, और देखिए यहाँ से if we show out dislike of them, यदि हम उनके प्रति डिसलाइक नापसंदगी दर्शाते हैं, they have begin in the same manner, तो वो भी इसी प्रकार का मैनर करेंगे, यानी कि हमसे डिसलाइक करेंगे। तो इस प्रकार से ये आंसर हो गए। उसके बाद देखिए फिफ्थ क्वेश्चन है, find the similar word of bloom. Bloom का मतलब होता है खिलना या पनपना। ब्लूम का क्या मतलब है? खिलना या पनप पनपना। तो इसका राइट आंसर होगा फ्लोरिश होगा। देखिए कहाँ दिया हुआ है, देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो फ्लोरिश शब्द आया है, फ्लोरिश, ये इसका सिनोनिम है। ठीक है, फ्लोरिश का भी वही मीनिंग है जो ब्लूम का होता है, खिलना, पनपना। तो इस प्रकार से इसका होगा फ्लोरिश। ठीक है, उसके बाद देखिए और क्या है क्वेश्चन आगे दिया है, एंटोनिम ऑफ फॉइज। फॉय का मतलब होता है शत्रु, फॉइज यानी बहुत बहुवचन है शत्रु का, तो शत्रु का होगा फ्रेंड और बहुवचन है तो फ्रेंड्स होगा। क्या होगा? फ्रेंड्स। इसका एंटोनिम हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। देखिए यहाँ पर देखते हैं कहाँ आया है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स शब्द आया है। ठीक है, फ्रेंड्स, तो ये एंटोनिम है। फॉइज का एंटोनिम क्या है? फ्रेंड्स। तो इस प्रकार ये आपका पहला पैसेज है question number four section B का। एक और पैसेज देखिए, इसमें देखिए क्या क्वेश्चन है, what is the most prestigious event in Special Olympics. जो स्पेशल ओलंपिक्स है उनमें सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठित घटना क्या है? ठीक है, तो प्रेस्टिजियस इवेंट क्या है, तो पैसेज को स्टार्टिंग में देखते हैं।
आपको शुरुआत में ही मिल जाएगा। देखिए, of all the events in Olympics the hundred metre race is the most prestigious. सबसे ज़्यादा प्रेस्टिजियस क्या है? हंड्रेड मीटर रेस। तो ये पहले का आंसर है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, what happen with the ninth athlete, जो नौवां एथलीट था उसके साथ क्या हुआ, उसके साथ क्या हुआ? देखिए, देखते हैं इसको पैसेज के अंदर। यहाँ पर देखिए आपको मिल जाएगा, eighth contestant are strong and run forward. आठ जो प्रतिभागी थे, जो प्रतियोगिता में भाग लेने वाले थे, वो स्ट्रांग थे, मजबूत थे और आगे दौड़ रहे थे। परंतु जो नाइन्थ था, नौवां, हु इज द स्मॉलेस्ट, जो सबसे छोटा था, फॉल्स डाउन, वो गिर गया। तो नौवे के साथ क्या घटना घटित हुई? वो गिर गया। He cried out with his pain of disappointment, वो निराशा के साथ पेन करने लगा, क्राई करने लगा, चिल्लाने लगा। तो यहाँ तक इसका सेकंड का आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं। How did the audience react for the eight, eight athletes, जो आठ एथलीट्स थे उनके प्रति ऑडियंस, जो दर्शक थे, उन्होंने कैसे रिएक्ट किया? तो देखिए अब क्या होता है, वो नौवां जो एथलीट है वो गिर जाता है और चिल्लाने लगता है, निराश हो जाता है, उसके सारे सपने चकनाचूर हो जाते हैं। उसके दिमाग में ये आने लगता है कि अब तो मैं, मैं इस प्रतियोगिता से बाहर हो गया, मेरा सपना चकनाचूर हो गया। लेकिन तभी जो बाकी आठ एथलीट्स होते हैं वो आगे दौड़ने के बजाय उसकी हेल्प करते हैं। तो यह सब देखकर ऑडियंस ने कैसा रिएक्ट किया, तो वो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर होगा, the audience was so moved by the exemplary behaviour of the contestant that is stood up and clapped. वो खड़े हो गए और उन्होंने तालियां बजाई। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद व्हाट इज एम्पैथी, एम्पैथी क्या होती है, किसी के प्रति सहानुभूति क्या होती है। तो देखिए यहाँ पर एम्पैथी, यहाँ पर देखिए एम्पैथी, यहाँ से empathy is the capacity, empathy is the capacity to understand another person experience from his point of view. Empathy is the ability to put out self oneself in another's shoes. तो इस प्रकार से ये एम्पैथी का आंसर हो जाएगा। उसके बाद how and why did the authorities honour the athletes, कैसे, देखिए हाउ कैसे और वाई क्यों, वो जो अथॉरिटीज थे उन्होंने उनका एथलीट्स का सम्मान किया, कैसे किया और क्यों किया, ठीक है, कैसे किया और क्यों किया। तो देखिए बाय अवार्डिंग नाइन कंटेस्टेंट, उन नौ प्रतिभागियों को अवार्ड दिया, सम्मानित किया। The authorities honoured their display of empathy, helpful nature and human values. तो इन्होंने कैसे सम्मानित किया, तो देखिए कैसे सम्मानित किया, तो यहाँ पर आपको मिलेगा प्रत्येक को each was given a gold medal, प्रत्येक को गोल्ड मेडल दिया, देकर सम्मानित किया, ठीक है। अब क्यों सम्मानित किया, तो देखिए by awarding nine contestants the authorities honoured them display of empathy, उन्होंने जो एम्पैथी दिखाई और उनकी जो हेल्पफुल नेचर थी, सहयोग करने की प्रकृति थी और ह्यूमन वैल्यूज, मानवीय मूल्य थे उनके अंदर, उनके लिए उनको सम्मानित किया गया। तो इस प्रकार से ये आंसर है आपके। अब सेक्शन सी है, इसमें क्वेश्चन आंसर है, ठीक है। देखिए कौन कौन से क्वेश्चन आंसर है, तो ये क्वेश्चन आंसर आप स्वयं ढूंढने का प्रयास करें और कोई एनी काइंड ऑफ डिफिकल्टी, कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, इसका भी अलग से वीडियो बना देंगे। और उसके बाद देखिए section D is very very important और काफ़ी ज़्यादा नंबर का था। तो इसके अंदर देखिए तेईसवां क्वेश्चन है, यू आर संजय और Sushma, you are looking for a room on rent near your office. आप संजय या सुषमा हो, आप अपने ऑफिस के पास में ही कोई रूम की खोज कर रहे हो जो भाड़े पर आप लेना चाहते हो ऑन रेंट पे। Draft a suitable advertisement to be published in Hindustan Time New Delhi. आपको एक एडवर्टीजमेंट देना है हिंदुस्तान टाइम न्यूज़पेपर के अंदर, नई दिल्ली के अंदर जो छपेगा। Your telephone number is one two three four one two three four one two, ठीक है। यहाँ पर आपको एडवर्टीजमेंट करना है, ठीक है। एडवर्टीजमेंट रेंट के लिए, ऑन रेंट आप रूम लेना चाहते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको एडवर्टीजमेंट तैयार करना है। अथवा में दिया है यू आर आर्ची या Archit, secretary Interact club Bengaluru, ठीक है। आप सेक्रेटरी हो, इंटरेक्ट क्लब बेंगलुरु के सेक्रेटरी हो। ड्राफ्ट अ नोटिस, यहाँ पर आपको नोटिस लिखना है एक, asking all the club members and the other student to join a walk on the World Diabetes Day to create an awareness among people about diabetes. आपको नोटिस डालना है जिसमें सभी क्लब मेंबर्स को और दूसरे जो विद्यार्थी है उनको कहना है, उनको ज्वाइन करवाना है walk on World Diabetes Day, ठीक है। वर्ल्ड डायबिटीज़ डे पर एक वॉक का आयोजन करना है टू क्रिएट एन अवेयरनेस, जागृति फैलाने के लिए अमोंग पीपल अबाउट डायबिटीज़, मधुमेह के बारे में, डायबिटीज़ के बारे में लोगों को जागृति फैलाने के लिए। तो नोटिस कैसे लिखना है वो आप अच्छी तरह से जानते हैं, ऊपर वाला एडवर्टीजमेंट वाला है, नीचे वाला नोटिस वाला है। तो जो भी ठीक लगा होगा आपने किया होगा। इसके अलावा देखिए चॉइस क्वेश्चन है, You are Siddh या Siddhi of government senior secondary school Jodhpur. Eco club of your school is going to plant 300 plants in your school area with the help of dignitaries and students. आप सिद्ध और सिद्धि हो और आप government senior secondary school Jodhpur में पढ़ते हो। आपके स्कूल का जो इको क्लब है वो 300 पौधे लगाने वाला है आपके स्कूल एरिया में बड़े प्रतिष्ठित लोगों के साथ और विद्यार्थियों के साथ मिलकर। रिपोर्ट लिखिए सौ शब्दों में स्कूल की मैगजीन में छपने के लिए, तो रिपोर्ट लिखनी है, ठीक है। और अथवा में जो क्वेश्चन है वो आप है क्या है, ट्रांसलेट करना है। Translate the following passage into Hindi, Hindi के अंदर ट्रांसलेट करना है। तो it is said that a healthy mind remains in healthy body. ऐसा कहा जाता है कि स्वस्थ शरीर में ही ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। Human body is like a machine, मानव का शरीर एक मशीन की तरह होता है। Over eating and eating junk food harms our body. अगर हम ज़्यादा खा लेते हैं या जंक फूड खाते हैं तो हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचता है। Eating a eating at right intervals is a desirable thing. हमें हमेशा देखिए एक सही अंतराल के बाद भोजन करना एक आवश्यक वस्तु होती है, मतलब थोड़ा गैप रख के भोजन करना चाहिए। Regular exercise tone up the muscles of the body and give them strength. नियमित व्यायाम करने से हमारी मसल्स मजबूत होती है और हमें ताकत प्राप्त होती है। Regularly punctually taking right kind of food and regular exercise are the four essential thing for maintaining a good health. एक तो रेगुलरिटी होनी चाहिए, नियमितता, पंक्चुअलिटी, समय की पाबंदी, taking right kind of food, सही प्रकार का भोजन लेना और नियमित एंड रेगुलर एक्सरसाइज, नियमित व्यायाम। ये जो चार चीज़ें हैं, आवश्यक चीज़ें हैं जो हमारे अच्छी हेल्थ को मेंटेन करती है। So it is our duty to keep the human machine well in order and going. इसलिए यह हमारा कर्तव्य है कि हमारी जो ये मानव मशीन है इसको हम क्रम सही रखें और इसको चलता हुआ रखें। If your body is in perfect health, यदि आपकी जो शरीर है वो अगर बिल्कुल परफेक्ट स्वास्थ्य के अंतर्गत है, you enjoy life, तो आप अपने जीवन को एंजॉय कर सकते हो। So we must all do regular exercise and remain fit. इसलिए हमें सभी को रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए और फिट रहना चाहिए। तो इस प्रकार से इसका ये हिंदी ट्रांसलेशन है। उसके बाद देखिए twenty fifth question, final question है। Write a job application for the post of post graduate teacher in English to the chairman Vivekanand senior secondary school Udaipur. Also give your detailed resume to be sent along with the letter. यहाँ पर जॉब एप्लीकेशन है और किसके लिए है? Post graduate teacher, post graduate teacher PGT. किसके लिए है? पीजीटी के लिए, पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर।
ये लेक्चरर भी कह सकते हैं। तो इसके लिए देखिए बाकी चीज़ें तो सेम है, पहले खुद का एड्रेस है, डेट है, फिर आपको सामने वाले का एड्रेस लिखना है, the chairman Vivekanand senior secondary school Udaipur, और उसके बाद बॉडी, सैल्यूटेशन बॉडी और योर्स फेथफुली, और उस साथ में रेज्यूमे अटैच करना है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अंदर आपको M A in English literature के साथ बीएड का बीएड का उल्लेख करना है। उसके बाद और अथवा में है देखिए, इमेजिन you are Arun या अंजलि लिविंग एट नगीना बाग चित्तौड़गढ़। आप अरुण या अंजलि हो, नग, नगीना बाग चित्तौड़गढ़ में रहते हो। Write a letter to the editor the Hindu to draw the attention of general manager for taking action for the poor maintenance of the state transport buses. यहाँ पर देखिए आप अरुण या अंजलि हो, आप नगीना बाग चित्तौड़गढ़ में रहते हो, आप द हिंदू के एडिटर को पत्र लिखिए, उनका ध्यान आकर्षित कीजिए एक्शन लेने के लिए। जो स्टेट ट्रांसपोर्ट बसेज हैं, राज्य यातायात बसें हैं, उनका सही मेंटेनेंस नहीं हो रहा है, उनका मेंटेनेंस खराब है, उसकी तरफ उनका ध्यान आकर्षित करने के लिए उन द हिंदू के अंदर लिखिए। तो इस प्रकार से ये आपका पेपर था। आशा करता हूँ अच्छा गया होगा और अपना मूल्यांकन करें और बिल्कुल निराश हुए बिना आगे की अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।